हेलो किड्स, मेरा नाम है रीना गुजर और मेरे विद्यालय का नाम है राजकीय वरिष्ठ उपाध्याय संस्कृत विद्यालय मोहनपुरा सांगानेर जयपुर। और हम आज क्लास थ्री का इंग्लिश का फोर्थ चैप्टर गुड हैबिट्स पढ़ेंगे। गुड का अर्थ होता है अच्छी और हैबिट्स का अर्थ होता है आदतें। तो हमारा जो पाठ है उसका नाम है गुड हैबिट्स और इसका अर्थ है अच्छी आदतें। तो हम एक बार तो पूरी जो Poem है उसकी रीडिंग करेंगे और उसके बाद में अपन इसका अर्थ पढ़ेंगे, ठीक है। Early to bed, early to rise makes a man healthy, wealthy and wise. Brushing your teeth twice a day keeps your gums healthy and germs at bay. A bath every day keeps us fresh, clean and gay. Comb your hair and wear clean dress. Trim your nails and they won't look a mess. Before and after eating your food, wash your hands and don't be rude. You should study your lessons every day. Pray to God and also go out to play. तो Poem की रीडिंग अपन ने एक बार कर ली है, अब अपन इसका अर्थ देखेंगे। अर्ली टू बेड, अर्ली यानी होता है जल्दी, टू बी टू बेड यानी सोना। Early to bed, early to rise, early यानी जल्दी, राइज यानी जगना। मेक्स ए मैन, मेक यानी बनाता है, ए मैन यानी एक आदमी को, हेल्दी यानी स्वस्थ, वेल्दी यानी धनवान, एंड यानी और, वाइज यानी बुद्धिमान। रात को जल्दी सोना और सुबह जल्दी उठना एक आदमी को स्वस्थ, धनवान और बुद्धिमान बनाता है। Brushing your teeth twice a day. Brushing your teeth, your यानी तुम्हारा, टीथ यानी दांत, ट्वाइस यानी दो बार, ए डे यानी एक दिन में, एक दिन में दो बार ब्रश करना। Keeps your gums healthy, keeps यानी बनाता है, योर यानी आपके, गम्स यानी मसूड़ों को, हेल्दी यानी स्वस्थ, एंड यानी और, जम्स यानी रोगाणु, एट बे समस्याओं को दूर रखना। अगर आप एक दिन में दो बार ब्रश करते हैं तो इससे आपके मसूड़े स्वस्थ रहते हैं और जो रोगाणु होते हैं वो दूर रहते हैं, आपके दांत सड़ने से बचते हैं। A bath every day, bath यानी स्नान, एवरी डे यानी प्रत्येक दिन, प्रत्येक दिन नहाना। कीप्स अस फ्रेश, हमें ताज़ा रखता है। क्लीन एंड गे, क्लीन यानी साफ सुथरा, एंड यानी और, गे यानी खुश रखना। अगर आप प्रत्येक दिन नहाते हो तो आपको ताजगी महसूस होगी, आप साफ सुथरे रहेंगे और खुश रहेंगे। कॉम्ब योर हेयर, कॉम्ब यानी कंघी, योर यानी आपके, हेयर यानी बालों में, एंड यानी और, वियर यानी पहनना, क्लीन यानी साफ, ड्रेस यानी कपड़े। अगर आप अपने बालों में कंघी करते हो और साफ सुथरी ड्रेस पहनते हो। ट्रिम योर नेल्स, ट्रिम यानी छोटे छोटे काटना, योर यानी आपके, नेल्स यानी नाखून। अगर आप आपके नाखूनों को काटते हो, they won't be look a mess, they यानी वे, लुक यानी दिखाई देना, मेस यानी गंदे, और वो गंदे भी नहीं दिखने चाहिए। अगर आप अपने नाखून को काटोगे तो उनमें जो गंदगी है वो नहीं रहेगी। बिफोर एंड आफ्टर, बिफोर यानी पहले, एंड यानी और, आफ्टर यानी के बाद। ईटिंग योर फूड, ईटिंग यानी भोजन, योर यानी आपका, फूड यानी खाना, खाना खाने के पहले और खाना खाने के बाद में। वॉश योर हैंड्स, वॉश यानी धोना, योर यानी आपके, हैंड्स यानी हाथों को। And don't be rude, don't यानी नहीं, बी रूड यानी अशिष्ट व्यवहार। खाने से पहले और खाने के बाद में आपको अपने हाथ धोने चाहिए और किसी से भी बुरा व्यवहार नहीं करना चाहिए। You should study your lessons every day. You यानी तुम, शुड यानी चाहिए, स्टडी यानी अध्ययन, योर यानी आपके, लेसन्स यानी पाठ, एवरीडे यानी प्रत्येक दिन। आपको प्रत्येक दिन आपके जो लेसन्स है, पाठ है, उनका अध्ययन करना चाहिए। प्रत्येक दिन आपको अपने टीचर्स पढ़ाते हैं ना लेसन्स, तो उनका आपको आके घर पे रिवीजन करना चाहिए, पढ़ना चाहिए। Pray to God and also go out to play. Pray यानी प्रार्थना, गॉड यानी भगवान, ईश्वर, एंड यानी और, आल्सो यानी भी, गो यानी जाना, आउट यानी बाहर, प्ले यानी खेलना। अब आपको स्टडी तो हो ही गई, प्रत्येक दिन स्टडी करनी चाहिए। प्रे टू गॉड, भगवान से प्रार्थना भी करनी चाहिए और खेलने के लिए बाहर भी जाना चाहिए। तो ये सारी अच्छी आदतों में शुमार है। सुबह जल्दी उठना, रात को टाइम से सोना, तो ये थी अच्छी आदतें। बच्चों, आप भी इन सारी अच्छी आदतों को अपना के अच्छे बच्चे बन सकते हैं। अपना जो लेसन फोर्थ था वो कंप्लीट हो गया। धन्यवाद।